हेलो दोस्तों, सौती पेला हमें ठेंक्स टू आल जो आप ये मेरिग लाइफ वीडियो पर बहतरीन रेस्पोंस आपो और कई स्वीट्स कमेंट्स भी और कई दोस्तों ये मेंशन किदू कि एविच मिसल बीजा वीडियो भी बनावे इन्शाला हमें आपना पासे एहवा ईशू पर हल्की फुल्की कहानी और एनिमेशन साथे खाजिर थे इसू और कहानी कहानी मा कुछ उम्दा मेसेज भी आजे भी हमें एक इंटरेस्टिंग कहानी लेने हाजिर थे आचे पन आ कहानी नो कोई नाम नठी आपो ताकि एन्ड मा आपने खबर पड़े कहानी और किरदार हकीकत मा सूचे और सू क्यों चाहे और प्लीज आप से एक रिक्वेस्ट छे नीचे जम सब्सक्राइब नो बटन आपो छे ये जरूर प्रेस करें और एहना साथे साथे बेल बटन भी आप वीडियो ने लाइक करें और ज्यादा थी ज्यादा शेयर करें ताकि हमारी मेहनत सगला तक पहुचे हमारी कहानी उदेगर से शुरू थाईशे जहाना राजा उदेभान काफी नेक इनसाफ पसंद रहम दिल और समझदा रहता गनी टाकत वर जेना सबब अरोस पडोस ना राजा उदेभान से जलता मगर हम्मत ना थाती के उदेगर पे हमलों करी सके उदेभान नो नाम और चर्चा दूर दूर तक हती राजा ना आ सियासत और अकल और तरक्की ना खास सबब हता एना मंत्री जे राजा ना वक्तन फावक्तन सला सुझाओ और नीती बनावी ने राजा ने मजबूत ही देता राजा ना लिये आम मंत्री एनी सही ताकत हती जेना सबब दूर दूर तक एना राजनी चर्चा हती राजा ना एक शहजादा डिलेर्सिंग ये भी काफी समझदार अने بहादुर उमर ना सबब राजा बीमार थया ने एने एछसास ठयू कै हवे ही नहीं बच स्वे राजा ये मंतरी अने पोताना शेज़ादाने बुलाया राजा ये डिलेर सिंग ने इहना उत्तर अधिकारी बनाया अने वसियत की दी के मारा आ दोस्तों नो हमेशा साथ राग जो ये जे कहे एनी वात मान जो इहना सला ना खिलाफ हरकिस न जा जो नहीं तो गनू नुकसान उठाओ उपड़ से राजा रुका अने शेज़ादाने कहिऊ मैं तमने आजे मारा एक और दोस्त से मिलाऊं चू मंतरी अने कहिऊ मने उठावी ने सिक्रेट गुफा मा ले जाओ मंतरी अने शेज़ादा राजा साथे एक खुफिया गुफा मा पहुचा वहां सू देखे छे के काफी खुफनाक धराउना फेस वाला बेहत ताकटवर राक्षेस जेम एक आदमी बंदा वा छे राजा ये कहिऊ बेटा आभी मारा दोस्त छे शेज़ादाने गणू ताज्जुप थयो के महराज एने दोस्त कहे छे औने एने साकलों से बांदी राका छे डिलेर सिंग कई पूछता एना पहले राजा बोला दोस्तो एक अच्छी एनिमेशन बनावा मा काफी मेहनत छे ड्रा टूल सी एक एक केरेक्टर अने लोकेशन ड्रा करवो ताकि आपना सामने एक बहतर एनिमेशन प्रिजन करी सके आप भी हमारों होसलों अफजाई करी सको छो हमने सब्सक्राइब करी ने हमारा पिछला वीडियो मा यूट्यूब वीवर्स तकरीबन आइक अने शेर भी ज़रूर करें राजा ये कहिऊ बेटा आँ मारा एक दोस्त छे पन एहने एवीज रिते बांदी राग जो एहने तिवारेस खोल जो जिवारे एहनी ज़रूरत होई अने ज़रूरत पुड़ी थावा बाद एहने फोरण बांदी दे जो खुलो ना मुग जो राजा डिलेर सिंग ने सक्ता ना सब गुड़ बतावी दुनिया से गुजरी गया डिलेर सिंग सक्ता पर बेठा आने राजा ना वस्यत मताबिक राज करवा लगा हर फेसला हर नीती ना लिये मंत्रियों नी सला लई मश्वरों करे जेम उदेबान नी आदत हती राज मा एविज रिते अमन अने खुशाली हती पन पडोसना राजाओं ने जिवारे राजाना मडवानी खबर पड़ी ये लोगों घना खुश थाया ये ने थयू के राजकुमार राजा जेम कुशल न थी अने बेवे राजाओं साजी शरची अने एक साथे बेवे जानिप से हमलो की दो डिलेर सिंग घबराई गया अने मंत्रियों ने बुलाया मंत्रियों सला मश्वरों आपो अने नीती बनावी किवी रिटे लड़वू शे राजा ये मंत्रियों ने सला मताबिक जवाबी हमला किदा सेना बाहदुरी से लड़वा लगी पन बेवे जानिप से मजबूत हमलो हतो सेना कमजोर थावा लगी अने दुश्मन हावी राजकुमार ने गनी फिकर थाई अने एम एहसास थावा लगो कि शिता भी ये हारी जासे अने दुश्मन राजा एहने कटल कड़ी नाकसे मंद्रियों ने पछी बुलाया बुजर्ग मंद्रिये राजा ने एहना बावानी वसीया देयाद दिलावी कौन कि येना दोस्त जिंबाला के जेने एहवा वक्त आवे तो एहनो इस्तिमाल कर जो राजा ने जिंबाला ने याद आवी अने हुकम किदो के जिंबाला ने आजाद करवा मा आवे अने जंग ना मेदान मा भेजवा मा आवे जिंबाला ने आजाद करी सेना पती बनावी जंग मा मोकलवा मा आया जिंबाला ने देखी ने सेना मा गजब जोश नो इजाफ हो थयो जिंबाला ये पूरा जोश औने ताकत से दुश्मनों पे हमलो की दो औने दुश्मन सेना मा कोहरा मचे दिदू दुश्मन सेना मा खोफ वाजे थयो अने डिलेर सिंग नी सेना मा जोश सेना पूरी टाकस से हमलो करी दुश्मन सेना ने मारवा लगा अने जिंबाला भी टाकस साते कहर बढ़सावी रहा था दुश्मन से नाना सिपाही जान बचावी ने भगवा लगा औने डिलेर सिंग ये बेवे राजा ने गिरफतार करी बंदी बनावी लिदा डिलेर सिंग घना खुश्ट है जिंबाला ने भारी इनाम से नवाजा धन दोलत आपी एहना पसंदनी अशिया आपी अने एहने दर्बार मां उचा पत पे बिठाया अने एहना तारीफ मां कई कारिक रंथाया टे बात मंत्रियों राजा पासे आया अने एहना पितानी वसीयत याद दिलावी के हवे जिंबाला ने वापस शिताबी से केट कर देवा मां आवे राजा ने आवाद कुछ सही ना लागी राजा तो जिंबाला ना एहसान मन हता जिंबाला ये एहने एहना राज ने बरबात थावा से बचायू एहने बला के भी रिते केट करी दे दिलेर सिंग ने पोता ना बावा अने मन्त्रियों पर अफसोस थावा लागो के एहवा शक्स ने अगर खुला अने साथे राखता तो आजे कई देश पे एहनो कबजो हतो अने कोईनी ताकत ना था थी राजा ये डिसाइट करो के नहीं जिंबा लाने केट नहीं करे अने एहनी ताकत नो पूरो फाइदो लेसे ए मजबनू राजा है जिंबा लाने पोता नो खास दोस्त बनावी ली दो अने राजा ने खुद मा घनी टाकत अने जज़बानों एहसास था तो जो काम कभी इंपोसिबल लागता जिंबालानी मदद से पोसिबल थावा लगा बीजा देशों पर हमलो करी एहने पोताना राजमा मिलावा लगा अने उदेगर पहलाना मुकाबिल ज्यादा मजबूत थावा लगो राजा ये एहनों पद सवथी उचो करी आपो अने सकतानी घनी चीजों नो अख्टियार एना हात्मा आपी डिदो मंत्रियों ने फिकर थे राजा ने समझावाने आया हवे एनने केट करी दे पन राजा ये बुजर्ग मंत्री ने कोई वात ना मानी अने येनी बे इज़्जद करी साफ मना करी दिरू जिवारे राजा ना माना तो मंत्रियों ये एहनों राज छोडी ने बीजा राज जमा जावानों फेसलों करो अने राजा ने कहिऊ कि तमने एक दिवस गुनू पश्टा हो था से राजा अकेला रह गया पन हवे एना साते हटा एना खास दोस्ट जिंबाला मंत्रियों न जावाबाद जिंबाला और भी टाकटवर था तो गयो अने राज नो पूरो कंट्रोल एना हाथ मा आवा लगो हवे धीमे धीमे ये मनमानी करवा लगो अने पोतानी ताकत नो इस्तेमाल खुद ना राज ना लोगों पर आए दिन करतो सत्ता ना गमन मा चूर थाई अपना लोगों पर जुलम सितम करतो राजा एहना ताकत ने समझता एहना लिए कई बोलता नहीं पन धीमे धीमे राज जनी खुशाली जावा लागी लोगों जिम्बालाना जुल्म से परेशान थै राज जो छोड़ी न जावा लागा राज जमा गरीबी भुक मड़ी पसर वा लागी हवे राजा गना परेशान रहता धीमे धीमे ये बीमार रहवा लागा एहने पोताना मंत्री नी याद आउती पन जिम्बालाना नाराजगी ना दर से ये चुप रहता औने पच्टाता इवा हालात मा राज जमा एक आलिम शक्स आया अने एना राज जमा रहवा लगा एना अकलनी चर्चा चारो तरफ ठावा लगे राजा ने खबर पड़ी ये पोते ये आलिम न पासे गया अने पूरा हालात से रू बढ़ू करो आलिम ये राजा ने प्यार से समझायो राजा ना दिल मा घनु सकून ने तमकुन थायो ने कहयो तमे तमारा पितानी वसीयत पे अमल करो ने जिंबाला ने फोरण इहना कदीम मुकाम मा केट कर दो ने मंत्रियों ने वापस बुलाओ ने इहना मताबिक चलो सगलू बेहतर थाई जासे राजा ये पोतना खास सेनिकों ने मदद लई जिंबाला ने केट करी दिदा मंत्रियों ने वापस इकराम साथे बुलाया ने माफी मांगी ने इहना पत पे बिठाया ने मंत्रियों ने सूजबूज ने सला से वापस राज ने खुशाली ने तरफ लई गया ने ता उम्र एक अच्छा शाशक जेम राज करो ने अपना पत्र ने वसियत की दी जे इहना बावाय की दी दोस्तो तब मैं सोची रहा हसो कि मैं आ कहानी किम सुनावी रहा चू ने सु मतलब आ कहानीनो चलिए दोस्तो आपने आ कहानीना असल किरदार से मिलाए ने असली किरदार ने कहानीना किरदार से जोड़े तो दोस्तो राजा इतले कौन राजा मिन्स हमें पोते पन यहां समझवाना लिये हमें पोता ने एक दमी किरदार से मुकातिब करिए के सपोस आभाई एहना पिता यानी एहना उस्ताद, आलिव, डीन जे एहने बहतर जिन्दगी नी वसीयत करेशे वफादार जे सही सुझाओ सला अने हर फेसला मा मदद करे मंतरी इतले अकल, सबर अने नमन ताई जे हमने जिन्दगी ने किवी रिते गुजारू ये समझावेशे उदेवान सिंग ये वसीयत करी आ लोगोनों साथ हरगिस ना छोड़ जो अने अपना चोठा दोस से मिलायो जेने दिमाग ना एक गुफा मा केट करी राखो चोठो दोस इतले गुसो गुसा ने जहनी गुफा मा साकल से बांदी राखो गुसो भी नेमच चे अने तमने इवा वक्त मा मदद करे चे जिवारे एहनी जरूरत होई एहनी अवाम इतले कौन के एहना रिलेट्यूस एहना वाइफ अने बच्चा हो जह एहनी सूजबूच अकल से खुश्चाल अने सुकून से जिन्दगी बसर करे चे पन एहना इस्ताफ अने कॉम्पिटेटर ने डिसिप्लीन मा लावास्ते जरूरत मताबिक गुसो यानी जिम्बा लानो सपोर्ट जरूरी हतो अने असर एम थायो के एहना गुसाना सबब काम मा अने मार्केट मा अच्छो उठावायो अने काम फास्त थावा लगो एहने पोताना गुसा पर खुशी थाई अने एह ये गुसाने आदत मा शुमार कर लिदू एक हद तक एहनो गुसो एहने फाइदों देवा लगो पन धीमे धीमे ये एहनी सनक बनी गई अने हमेशा चिर्चड़ापन अने बात बात पे गुसो अकल नी सुन्मू बन करी दिदू जेना सबब अकल सबर अने नमन्ताई चली गई और गुस्सों हवी ठावा लगो हवे ये इतना एडिक्ट थे गया कि हर चीज, हर वाट पे गुस्सों गुस्सों नाक पे रहे और हवे गुस्सों एहने कंट्रोल करे ना कि ये गुस्साने गुस्सानी अहालत एह भी बड़ी कि ये पोतानी अवाम इतले पोतानी वाइफ, बच्चाओ, दोस्त और करीबी रिष्टेदारों पे भी गुस्सों करता कोई सी सीधे मूँ बात ना करे जेना सबब ये सब एहना से कटवा लगा दोस्त, रिष्टेदार एहने अवाइट करता अने वाइफ भी पढ़ेशान, वाइफ ये भी सबर खोई डिदो अने पोताना गुस्सा ने भी आजाद करी नाखो हवे डेली हस्बेंड वाइफ मा जगरो ठातो प्यार, खुशी, खतम थेगे इतले एहनी अवाम गरीब अने पढ़ेशान थेगे अने गुस्सों, अपना साते, एहना पोताना दोस्ट, इगो अने नफरत ने भी लाया सो एक प्यारो करेक्टर, एक पागल जिम थी गएओ अने पोते, एहने पच्च्टा उठाव थाव लागो समाज मा नाम अने इज़्जत खराब थाव लागी ये घना परेशान रहता, जिन्दगी बत्तर लागती इवा हालात मा एहनी मुलाकात एक आलिम शक्स से थाई अने ये आलिम ये, एहने पोताना गुस्टा ने बांधवानी नसियत आपी अने अकल अने सबर से काम लेवानी नसियत आपी इहना वात नो असर थायो, अने इह ये डिसाइट करो हवे गुस्सों नहीं करे धीमे धीमे इहना मा बदलाओ आऊ चालो थायो पोलाइटनेस, खुश मिजाजे, अने सबसे नमनताई से रहवा लगा घरमा वापस खुशाली आवी, बरकत आवी, अने जिन्दगी खुश्टुमा बनी गई दोस्तों, आ कहानी ना जरीए, हमें ये ज उन्दा मेसेज देऊ चाहे चे पोता ना गुस्साने, जरूरतना हिसाब थी, यूस करो गुस्साने पोता नो गुलाम बनाओ, पोते गुस्सान गुलाम ना थे जाओ नेचर मा, वो खुश्मिजाजी होई, कि तमने जोईने सगला खुश्टाई, अने तमारा साथे टाइम इस्पेंड करो चाहे ना कि तमारा सी वच्वू, या कट्वू, तमारा फर्जन दोने भी नसीहत आपो, कि एहनी जिन्दगी नेमत होई, अजाब नहीं हमारा बावा शफीक, हमने सिखावेशे, गुस्सा पर कंट्रोल करो, अकल नो इस्टमाल करो, केम के घर नो सुकून चलो जासे, अने तमारा फर्जन भी तमारा मिसल थासे दोस्तो, आ कहानी अच्छी लागी होई, तो जरूर शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अने थाई सके तो, कमेंट्स बोक्स मां, वोताना कमेंट्स आपे, नेगेटिव, पोजेटिव, जे भी कमेंट्स आपे, शुक्रिया